बिहार में एक बार फिर से बंद हो सकते हैं सभी सरकारी और निजी विद्यालय। केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को दिए हैं खास दिशा निर्देश, यानी कि कोरोना संक्रमण और बढ़ते ठंड को देखते हुए एक बार फिर से बिहार के सभी स्कूल बंद किए जा सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Sunil Bobby और आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad, हर पहल आपके साथ है। आइए जानते हैं पूरी खबर को विस्तार से। आपको बता दें कि बिहार में स्कूल जल्द बंद हो सकते हैं या किया जा सकते हैं। कोरोना संक्रमण के बढ़ते संक्रमण और ठंड के असर को देखते हुए केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को इस बारे में अलर्ट कर दिया है। केंद्र सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन में कहा गया है कि तापमान के सात डिग्री सेल्सियस के नीचे जाने की स्थिति में सुबह की पाली में स्कूलों का संचालन नहीं किया जाए। साथ ही अगर जरूरत महसूस हो तो स्कूल बंद भी किए जाए। केंद्र सरकार की इस गाइडलाइन के अनुरूप बिहार के शिक्षा विभाग ने सभी जिला शिक्षा अधिकारियों एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों को उचित फैसला लेने के लिए दिशा निर्देश जारी किया है। आपको बता दें कि बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक श्रीकांत शास्त्री ने जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों प्रारंभिक एवं शिक्षा एवं एस एस ए को निर्देश दिया है। आपको बता दें कि केंद्र के मुताबिक दो तीन दिनों में ही तापमान इस हद तक नीचे जा सकता है। इसमें कहा गया है कि यदि तापमान सात डिग्री सेल्सियस से कम हो जाए तो इसे स्कूल को सैनिटाइज कराएं, शीतलहर की स्थिति मानी जाए। इसके मद्देनज़र जाड़ा में कोरोना की स्थिति में बचाव के लिए आवश्यक कार्रवाई भी करें। स्कूलों को सैनिटाइज कराएं। सैनिटाइजर कराने के लिए स्थानीय पंचायत प्रतिनिधि और बीडीओ का भी सहयोग ले सकते हैं। निर्देश में कहा गया है कि सामान्यतः दिसंबर के अंतिम सप्ताह से जनवरी के तीसरे सप्ताह तक शीतलहर का प्रकोप रहता है। सात डिग्री से कम तापमान को शीतलहर की स्थिति माना जाता है। शीतलहर के कारण स्कूल बंद करना पड़े तो संबंधित स्कूल के प्रधानाध्यापक, शिक्षक, बच्चों और अभिभावकों को सूचना तुरंत उपलब्ध कराई जाए। इसके लिए समाचार पत्रों और अन्य सूचना माध्यम का भी सहारा ले सकते हैं। शीतलहर से बचाव का दिशा निर्देश या पोस्टर के रूप में विद्यालय के सूचना पट्ट पर लगाया जाए। लंच के समय बच्चों को बाहर बहुत कम समय तक खेलने की अनुमति दें। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद ने कहा है कि बच्चों को पीने के लिए पानी की व्यवस्था सुनिश्चित कराई जाए। स्कूल में किसी बच्चों की तबीयत खराब होने पर तत्काल अभिभावक को इसकी सूचना दी जाए। इसके साथ ही बचाव के लिए कई सामान्य निर्देश भी जारी किए गए हैं। आपको बता दें कि एक बार फिर से बिहार में सरकारी विद्यालय और निजी विद्यालय बंद किए जा सकते हैं। आपको बता दें कि नामित शिक्षक विद्यालय खुलने के पश्चात प्रत्येक सप्ताह में कम से कम दो दिन प्राथमिक और अन्य विद्यार्थियों की जांच करते रहें। यानी कि कह सकते हैं कि जिस प्रकार से संक्रमण की स्थिति बढ़ रही है, उस स्थिति में भी विद्यालय बंद किए जा सकते हैं। और शीतलहर को देखते हुए साफ दिशा निर्देश जारी किया गया कि अगर सात डिग्री सेल्सियस से नीचे अगर तापमान आता है तो विद्यालय बंद किए जा सकते हैं। तो हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए Magadh Samvaad. जैसे ही इससे संबंधित कोई और सूचना प्राप्त होती है आपको सबसे पहले बताने का कार्य करेंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।